बात करने वाले आज की ट्रेड के बारे में आज की ट्रेड कहां पर किया कितना प्रॉफिट कितना लोग सुआ है और आज की ट्रेड के पिछे की क्या साइकोलोजी थी तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको काफी अच्छी लर्निंग मिलेगी अगर आप एक बीगिनर के चार्ट के उपर में ट्रेड करना प्रिफेर करता हूं तो यहां पर पाच विनिट के चार्ट मैंने यहां पर लगा रखा हैं आज के दिन देखेंगे मार्केट गेप अपनी के बास सड्टनली डाउन साइड आता है और डाउन साइड आए कि दोस्तों अपना जो लेवल दोस्तों यह मुमेंटम के लाओ बात लेखेंगे मार्केट ने इंक अच्छा मुमेंटम नहीं किया निचे क्लोजिंग होती ही यह जो पांच मिनट की पहले पांच मिनटबंग होती तो मैं यहाँ से एसल देखें नोदु 11 हो जा बढ़ दोस्तों यहां पर देखेंगे continue market ने एक upside का momentum दिया था और जो मेरा पहला जो target था वो था 980 का level 980 का level आया और वहीं देखेंगे consolidate हुआ और वहीं पर मैंने अपना जो profit था वो book कर दिया था और दोस्तों यह जो profit देखने को मिला है वो काफी अच्छा profit देखने को मिल वीडियो के end में आपको screenshot मिल जाएगा बर दोस्तों इस जो profit है और यह जो trade किया मैंने उसके पिछे की psychology और mindset क्या था सिंपल सी चीज़ है यहां पर देखेंगे सिंपल सी चीज़ सबसे पहली चीज़ को मैंने फोलू किया market का trend मार्केट का trend था positive positive trend था positive trend इसलिए था क्यों इसा मैं आपको बताता हूँ पहले five minute की जो strategy है पांच मिनिट के वाली जो मेरी trading strategy है मेरा जो setup है वो setup मेरे को मिलता है तो मैं definitely daily के daily उसको trade करना prefer करता हूँ बर दोस्तों आज के दिन मेरा mindset यही था कि यहां पर next candle भी इसकर अगर low close करके downside में close होती तो यहां पर मेरी trade से नि करना चाहिए और तो मार्केट में देखेंगे इस candle ने अच्छा momentum दिया inside candle बनी inside candle का high cross किया और जैसे high cross किया तो continue देखेंगे वापिस आई upside की momentum दी यहां पर देखेंगे इन candle में कहीं पर भी आपको एक भी रेट candle देखने को नहीं मिलेगी only दोस्तों पहले five minute की candle में जो भी gap up opening के बाद जो profit booking वही वो profit booking देखने को मिली और continue upside में consolidate के बाद दूस्तों 840 25,000 040 के पास जाके closing दी यह market ने उसके बाद दूस्तों downside म है रिटेस्मेंट लिया वापिस upside गया फिर consolidate के closing कर दिये तो आज के दिन का trade यही था और इसके पिछे का mindset यही था strong अपनी analysis को रखो strong money management रखो strong risk management रखो और strong रखो अपने mind को की जहाँ पर हम trade लेते हैं वहाँ पर अगर अगर गलत साबित हुए तो यहाँ पर अपन को तुरंद निकलना है अगर जब तक गलत साबित नहीं होते हैं तब तक अपने को exit करने की कोई जरूरत नहीं है और दोस्तों यहाँ पर इसी reason से मेरे को यहा प्रेवल से निकलता हूँ कैसे मैं analysis करता हूँ सारे चीजे में आपको बताता हूँ मेरे premium membership group के अंदर जिसकी information आपको description में मिल जाएगी कैसे आप हमारा premium membership group join कर सकते हैं तो description में जाके check out जरूर कीजिए otherwise दोस्तों आप हमारा free वारा telegram group join कर सकते हैं वहाँ पर एक trade में free मे देता हूँ तो description में आपको उसकी link भी मिल जाएगी otherwise दोस्तों आज का वीडियो अच्छा लगा है या फिर कोई भी learning मिली तो वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और मुझे instagram पे जरूर फोलो कीजिए